हाय एवरीवन, आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल ias point पे ढेर सारा स्वागत है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलो बिना लेट के हम अपने टॉपिक पे आते हैं। आप सबको पता है कि मैं आपको conjunction पढ़ा रही थी कि conjunction क्या होते हैं। तो conjunction क्या होते हैं ये मैं अपनी वीडियो में पहले ही बता चुकी हूँ, ये कितने प्रकार के होते हैं ये भी बता चुकी हूँ। तो जो वो वीडियो नहीं देखे हैं आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जा कर के देख सकते हैं। तो चलो जानते हैं कि आज क्या हम अलग टॉपिक पढ़ने वाले हैं। No no no, not at all. अभी तो conjunction ख़त्म भी नहीं हुआ है। मैं आपको conjunction ही बताने वाली हूँ, बट conjunction में मैं आपको Neither nor का यूज़ पढ़ाऊंगी कि Neither nor का यूज़ कैसे होता है, क्योंकि मैं आपको not only but also, both and इसका भी यूज़ पढ़ा चुकी हूँ। तो ये वीडियोस भी जो नहीं देखे हैं आप उसे हमारे यूट्यूब चैनल पे जाकर के देख सकते हैं। तो चलो स्टार्ट कर तो देखते हैं Neither और nor कैसे यूज़ किए जाते हैं। तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि जो ये N E I T H E R है, इसको बहुत सारे लोग Neither पढ़ते हैं, Neither, Neither, आइदर ऐसे सुने होंगे। बहुत सारे इसको लोग Neither इधर बोलते हैं। ये हमारा Neither है, इधर हमारा E I T H E R होता है, उसका अलग यूज़ होता है, तो मैं आपको हालांकि बताऊंगी। तो ये जो Neither या फिर Neither ऐसा है, ऐसा नहीं है कि अगर आप Neither पढ़ते हो इसे तो गलत है या फिर Neither पढ़ते हो तो गलत है, दोनों सही है, बोथ आर करेक्ट। आपको जो सही मतलब लगे अच्छा आप वहीं बुला सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इसका यूज़ कैसे किया जाता है। यानी जब दो negative, negative in the sense मतलब जब not आए, निगेटिव, दो निगेटिव वाक्यों को संयुक्त करने हेतु Neither nor का यूज किया जाता है। यानी जब दो निगेटिव सेंटेंसेस हों और उनको जोड़ने के लिए हम किसका यूज करते हैं, Neither और nor का यूज करते हैं। तो इसमें भी जैसे मैं not only but also में बताई थी और बट एंड में भी, सॉरी बोथ एंड में भी बताई थी कि एक हमारा होता है जब सेम सब्जेक्ट हो, सेम सब्जेक्ट, एक हमारा होता है डिफरेंट सब्जेक्ट। तो सेम सब्जेक्ट में इसका यूज़ कैसे करेंगे और डिफरेंट सब्जेक्ट में इसका यूज़ कैसे करेंगे ये हमें जानना ज़रूरी है। तो चलो देखते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे एक एग्जाम्पल बताऊंगी। अब जैसे मैंने लिखा एग्जाम्पल में कि she is not a writer, she is not, she is not a writer. फिर वही मैंने दूसरे सेंटेंस में लिखा she is not a teacher. एक तो मैंने लिखा she is not a writer, दूसरा मैंने लिखा she is not a teacher. तो इसका मतलब ये नहीं है कि आ, मतलब ये ठीक है क्या है, हम लोग ऐसे बोलते हैं कि हाँ सही तो है, क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं नॉट है, यहाँ पे भी नॉट, यहाँ पे भी, तो दोनों निगेटिव सेंटेंसेस हैं। तो कभी कभी जब हम बात करते हैं तो हम बोलते हैं अरे वो नहीं नहीं वो वो टीचर नहीं है, वो तो राइटर भी नहीं है, लेखिका भी नहीं है, आपको किसने कहा है वो टीचर है या फिर लेखिका है, वो दोनों ने से नहीं है। तो अगर ऐसा कुछ है तो हम इसको कंबाइन करते हैं, जब इसको जोड़ते हैं तो हम इसमें नीदर nor का यूज़ कर देते हैं। तो कैसे हम इसको लिखेंगे, तो हम इसको जब बनाएंगे तो उसको कैसे लिखेंगे, she is neither, she is neither a writer nor a teacher, यानी न तो वह टीचर है और ना ही वह, सॉरी, न तो वह लेखिका है और ना ही वह टीचर है, न तो वो लेखिका है और ना ही अध्यापिका है। आपको किसने कहा? तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जब भी अगर ऐसा सेंटेंस आए तो हम उसको नीदर और nor इनसे जोड़ करके हम उसे सेंटेंस बनाते हैं। अलग अलग भी है, जैसे कि मैं अगर आपको बोलूँ, हालांकि तो जैसे मैं इसमें बोलूँ कि Shyam is not reading, Shyam is not reading, और वही मैं दूसरा लिखूं कि Shyam is not watching TV, यहाँ पे हो भी नहीं रहा है वॉचिंग टीवी। तो एक यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दोनों हमारा क्या है, यहाँ जो श्याम है और यहाँ जो श्याम है वो अलग अलग डिफरेंट सब्जेक्ट है, नहीं, यहाँ भी वही है, मानी यानी यही यहाँ पे श्याम के बारे में बात हो रही है तो यहाँ पे भी श्याम के बारे में ही बात हो रही है कि Shyam is not reading, Shyam पढ़ नहीं रहा है, या फिर Shyam is not watching TV, Shyam TV नहीं देख रहा है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे भी श्याम है, यहाँ पे भी श्याम है, दोनों जगह श्याम की बातें हो रही हैं। या फिर जो मैंने अपने पहले वाले सेंटेंस में बताया था शी, तो ऊपर भी शी थी और नीचे भी शी ही थी, तो यानी किसके बारे में बात हो रही थी, शी के बारे में बात हो रही थी, यानी सब्जेक्ट क्या है, सेम है। तो अगर हमें इसको बनाना हो तो हम इसको कैसे बनाएंगे, अब हम इसको पहले ऐड कर देते हैं। तो ऐड जब आप करोगे तो लिखोगे Shyam is neither reading nor watching watching TV, यानी श्याम न तो पढ़ रहा है और ना ही टीवी देख रहा है, दोनों में से वो एक काम भी नहीं कर रहा है। सो, इसको क्या होता है कि अगर ऐसा आए, यानी अगर सेम सब्जेक्ट आए, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले हमें करना क्या है, पहला सेंटेंस यानी जो हमारा Shyam is not reading book था, sorry Shyam is not reading, पहले वाक्य का वह भाग जो कॉमन सब्जेक्ट हो, तो श्याम हमारा कॉमन सब्जेक्ट था, हम उसे लिखते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा। फिर हमारा जो हेल्पिंग वर्ब रहेगा वो तो भाई लिखना ही रहेगा। लिखने के बाद हम क्या करेंगे, नीदर लिखते हैं। नीदर लिखने के बाद जो शेष भाग रहे, यानी जो नॉट के बाद होता था ना कि she is, sorry, Shyam is not reading, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं तो नॉट वाले के आगे जो पार्ट रहता था रीडिंग, तो यहाँ पे मैंने रीडिंग लिखा, यानी नॉट वाले पार्ट को छोड़कर हम लिख देते हैं। फिर हम क्या करते हैं, nor लगाते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे nor लगाया। उसके बाद दूसरे सेंटेंस के अनकॉमन पार्ट को उतार देते हैं, यानी जैसे हमारा क्या आता था वॉचिंग टीवी, सेम आपका लगभग उसी तरह यूज होता है। अगर आप एक को अच्छे से अपने दिमाग में फिट कर देते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आ जाता है। तो ये तो रहा हालांकि सेम सब्जेक्ट का। अब डिफरेंट सब्जेक्ट का कैसे यूज होता है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। डिफरेंट सब्जेक्ट में मतलब क्या होता है, जैसे मैंने लिखा, अब यहाँ पे मैंने लिखा है कि Geeta does not sing, Geeta गाना नहीं गाती है। फिर मैंने दूसरा सेंटेंस लिखा Sita does not sing, Sita भी गाना नहीं गाती, यानी गीता और सीता दो बहनें हैं, गीता गाना नहीं गाती है, सीता भी गाना नहीं गाती है। अब इसको हम निगेटिव, अब आप देख रहे हैं गीता जो है वो अलग सब्जेक्ट है, सीता जो है वो अलग सब्जेक्ट है। अब हालांकि इसको पहले हम जोड़ देते हैं। अब इसको जब हम जोड़ेंगे तो हम इसको कैसे बनाएंगे, नीदर, नीदर, पहले गीता था तो सॉरी यहाँ पे फिर, फिर से लिख देती हूँ, यानी अब जब हम इसको बनाएंगे तो कैसे होगा, नीदर गीता nor सीता सिंग्स, न तो गीता गाती है और ना ही सीता गाती है। यानी नीदर nor का मतलब होता है ना तो, ना तो सीता गाती है, ना सॉरी ना तो गीता गाती है, ना तो सीता, सीता गाती है। गीता सीता कोई दोनों में से कोई नहीं गाता। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मैंने लिखा है नीदर गीता nor सीता सिंग्स। तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले हम नीदर से वाक्य स्टार्ट करते हैं जब हमारा अगर डिफरेंट सब्जेक्ट हो, लाइक जब हम, मैं आपको बोथ के बारे में पढ़ाई थी तो बोथ में भी हम पहले से स्टार्ट करते थे, अगर प्लूरल, सॉरी सब्जेक्ट अगर डिफरेंट हो तो इसमें भी वही होता है। सबसे पहले हम नीदर से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद क्या होता है हम सब्जेक्ट लिखेंगे। किसका सब्जेक्ट लिखते हैं, पहले सेंटेंस का। तो पहले सेंटेंस में मैंने लिखा था गीता डज not sing, तो इसलिए मैंने यहाँ पे गीता लिखा है। फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, nor लिखते हैं। मैंने यहाँ पे nor लिखा है, जैसे आप देख रहे हैं। nor लिखने के बाद दूसरे सेंटेंस का सब्जेक्ट लिखते हैं। तो दूसरे सेंटेंस का सब्जेक्ट क्या था, सीता था। फिर दोनों वाक्य का कॉमन पार्ट लिखते हैं, सिंग। सिंग क्या है, हमारा कॉमन पार्ट है। बट एक चीज आपको याद रखना है, मैंने यहाँ पे सिंग्स लिखा है, सिंग नहीं लिखा है। एक्चुअली होता क्या है, वर्ब का प्रयोग, सिंग हमारा क्या है, वर्ब है। सो वर्ब का प्रयोग, रुकिए मैं कलर दूसरा कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। एक्चुअली वर्ब का प्रयोग दूसरे सब्जेक्ट, वर्ब का प्रयोग दूसरे सब्जेक्ट के अनुसार करना होता है। अगर दूसरा सब्जेक्ट, जैसे हमारा सीता, अगर हमारा सीता क्या है, सब्जेक्ट जो वर्ब के पास है, यदि अगर प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल रहेगा। अब अगर सीता हमारा क्या है, सिंगुलर है, तो इसलिए यहाँ पे सिंग्स लगा। आपको पता है प्रेजेंट इंडेफिनिट में अगर सकारात्मक वाक्य आता है तो उसमें वर्ब में एस या ई एस लगता है। अगर यही सीता की जगह यू रहता तो यहाँ पे हम एस हटा देते, अगर यहाँ पे यू रहता तो। तो आप देख रहे हैं, यानी हम वर्ब का प्रयोग दूस-, सब्जेक्ट, दूसरे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगाते हैं। अगर सब्जेक्ट के, अगर सब्जेक्ट जो वर्ब के सबसे पास है, अगर वो प्लूरल है तो वर्ब का भी फॉर्म प्लूरल होगा। अब जिसमें आपको दूसरा सेंटेंस बताती हूँ, जिसमें मैंने लिखा है यहाँ पे, जिसमें मैंने लिखा है neither the teacher, neither the teacher, यहाँ पे nor रहेगा, nor the students are playing. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ना तो टीचर खेल रहे हैं और ना ही स्टूडेंट्स खेल रहे हैं। तो यहाँ पे टीचर क्या है, टीचर हमारा सिंगुलर है। अब ऐसा नहीं है कि आप टीचर और स्टूडेंट्स दोनों को जोड़ लिए इसलिए हमारा प्लूरल हो जाएगा, ऐसा नहीं है। हम अपना यहाँ का जो ये फॉर्म है हम किसके अकॉर्डिंग लगाते हैं, इसके अकॉर्डिंग, यानी जब हमारा दूसरे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम लगाते हैं, यहाँ पे स्टूडेंट्स है यानी प्लूरल है, इसकी वजह से यहाँ पे आर लगा। अगर यहाँ पे स्टूडेंट रहता तो यहाँ पे हम क्या लगाते हैं, इज लगाते हैं, हम ऐसे लगाते हैं। तो होप ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपको भी कोई कमेंट करना हो कि आप भी अपने मन से सेंटेंसेस हमें बना के बता सकते हैं कि Neither nor का इस तरह से भी हम यूज़ कर सकते हैं। आप भी बहुत सारे ऐसे यूज़ कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है हमारे मन में बहुत सारे सवाल आते हैं जो कि ऐसा होता है कि यार ना तो मैं ये कर सकती हूँ, ना तो मैं गा सकती हूँ, ना तो मैं डांस कर सकती हूँ, यानी मैं एकदम बेकार हूँ, यूजलेस हूँ। हाँ, या फिर जैसे अगर कोई और भी आए कि ना यार क्या है, वह न तो बोल सकता है और ना ही सुन सकता है। तो ऐसे हम बहुत सारे सेंटेंसेस बोलते हैं। तो अगर आपके भी मन में ऐसा कोई सेंटेंस हो तो आप हमें उसका ट्रांसलेट करके Neither nor का यूज़ करके हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। एंड हाँ, अगर ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर करना भी मत भूलिए। Thank you so much.